नगरीय निकाय का बिगुल बज चुका है। भाजपा के जनप्रतिनिधियों की बेरुखी से आज मैदानी कार्यकर्ता संकट में हैं। आखिर चुनाव के समय उन्हें भी जनता को जवाब देना होगा, क्योंकि मऊगंज नगर में होने वाला विकास कार्य यहां पर विनाशकारी सिद्ध हो रहा है। सरकार की जनोन्मुखी योजनाओं में स्थानीय नेताओं के चहेतों के भ्रष्टाचार की गूंज नगर के हर कोने में सुनाई दे रही है। भाजपा विधायक मऊगंज नगर की तस्वीर और जनता की तकदीर बदलने की बात लगातार कर रहे हैं, पर विपक्ष की माने तो विधायक जी और उनके चहेतों की तकदीर और तस्वीर बदलने की बात जनचर्चा में है। लेकिन अपनी स्वार्थ सिद्धि में बड़ी तन्मयता से जुटे क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों ने जिस तरह से लोकार्पण और भूमि पूजन किया, वो सभी मऊगंज की सब्जी मंडी और नगर में बन रहा शॉपिंग कॉम्प्लेक्स निर्माण की तरह औधे मुंह गिरा हुआ। स्वच्छता अभियान में करोड़ों खर्च, पर यहाँ एक भी महिलाओं के लिए प्रसाधन नहीं होने से महिलाओं के लिए शर्मनाक स्थिति है। नगर में एकमात्र बना यूरिनल खंडहर में तब्दील है। सड़क खस्ता हाल तो बिजली की समस्या से जनता त्रस्त है।
आपका शुभ नाम?
मेरा नाम साहिल खान अन्नू, वार्ड क्रमांक पाँच निवासी।
जी। जी जी। ये बताइए कि क्या है आपके यहाँ वार्ड में बिजली, पानी, इन सब की स्थिति?
विगत चार वर्षों से दिक्कत तो काफ़ी थी, लेकिन अभी बीच में कमलनाथ सरकार बनी थी, उस समय तो पंद्रह महीने की सरकार में कुछ समस्याएं ऐसी थी जिसको निराकरण हुआ, लेकिन इसके बाद लगातार यहाँ के विधायक, यहाँ के सांसद इतनी बेरुखी है कि यहाँ पे ना लाइट मिल रही है, ना बिजली मिल रहा, ना पानी मिल रहा।
जी। जी।
यहाँ पे एक के एन के कंपनी है, उसका काम एक वर्ष पहले पूरा होना था, लेकिन आज भी गली गली में पानी के लोग तरस रहे हैं।
नहीं तो वे तो विधायक जी उसका लोकार्पण भी कर दिए परियोजना का, सांसद जी भी आए थे।
मैं महोदय आपको मैं बताना चाहता हूँ कि के एन के कंपनी जो कि लगता है भारी भरकम कमीशन में विधायक जी के मुखारबिंद को बंद कर दिया उन्होंने, उनके लिए एक भी विरोधाभास, एक भी आवाज़ उन्होंने नहीं निकाली कि क्यों लोगों को पानी नहीं मिल रहा है, क्यों इतनी बिजली की समस्या है। विधायक जी निष्क्रिय बिल्कुल रहे हैं, एकदम असफल रहे हैं।
नहीं तो ये जो परियोजना चालू हुई के एन के का, ये पानी लोगों तक नहीं पहुंच रहा।
बिल्कुल इनका लोकार्पण ही झूठा निकला है। आप गली गली में आप सर्वे करा लीजिए, एक भी व्यक्ति को ढंग से पानी नहीं मिल रहा है। बिजली की समस्या के कारण पानी जो भी आता था सप्लाई का, वो भी पूरी तरह ठप है। टैंकर प्रणाली पता नहीं कहाँ टैंकर भेजते हैं, किसी को पानी नहीं मिल पा रहा है।
बिजली कितने घंटे मिल रही है
चौबीस घंटे पाँच से छः घंटे बिजली उपलब्ध हो पा रही है, वो भी बड़ी मुश्किल।
नगर में? और ये समस्या क्यों आ रही है जो लाइन फॉल्ट और ये तो क्या मानते हैं आप किन वजहों से है?
बिल्कुल उसका मेन सोर्स है जैसे ये लगा हुआ है खंबा, इसमें हंड्रेड के वी का ट्रांसफार्मर इन्होंने लगाया है, जबकि हमारे वार्ड क्रमांक पाँच में इसका लोड है अट्ठारह सौ लोगों का निवासरत हैं, जिनके लोड के अनुसार दो टू हंड्रेड के वी का ट्रांसफार्मर लगना चाहिए, लेकिन लगातार आठ दस वर्षों से कहा जा रहा है, ये कोई सुनवाई करने के लिए तैयार नहीं है। मेन कारण ये है। और कुछ केबल जो अच्छी लगनी चाहिए, केबल जल जलने के कारण भी रोज़ लाइटें ट्रिप हो रही है।
इसके लिए तो आप किसको दोषी मान रहे हैं?
बिल्कुल पूरी तरह प्रशासन को और यहाँ के विधायक, यहाँ के जनप्रतिनिधियों को मैं दोषी मानता हूँ।
अच्छा, ये विभाग जितने हैं सब मनमानी और बेलगाम हैं।
बिल्कुल बेलगाम है भैया, कोई मतलब संकोच नहीं है, पूरी जनता त्रस्त है। मैं तो कई बार ज्ञापन भी दे चुका हूँ और आप मीडिया के माध्यम से भी कई बार हमने सूचना दी कि यहाँ पे है। अभी कुछ दिन पहले हमने घेराव भी किया था, जिसमें उन्होंने आश्वासन दिया, केबल भी बदले, लेकिन केबल ऐसी थी कि एक दिन नहीं चल पाई केबल। इतना भ्रष्टाचार केबल में भी, इनकी खरीद फरोख्त में भ्रष्टाचार किया है, ट्रांसफार्मर में तो देख ही रहे हैं।
जी। ये जो अपनी मेन रोड है चाक मोड़, ये कब से इसकी हालत ख़राब है?
अरे सालों हो गए।
सालों हो गए। तो क्या मतलब निर्माण कार्य पर कोई ध्यान नहीं दिया गया? प्रशासन, नेता, जनप्रतिनिधि?
यहाँ आते हैं जैसे और रोड को अपने हिसाब से बनाते हैं और गिट्टी वो गिट्टी डाल देंगे, फिर उसके ऊपर भस्सी ला के डाल देंगे, भस्सी डाल के और मोबिल ऑयल डाल देंगे।
जी जी जी।
दो बार ऐसी बनाए, साल भर में कम से कम दो बार इसको बनाए हैं। तो उससे क्या है कि इतना मतलब प्रदूषण होता है कि इसकी जो डस्ट है वो अंदर जाती है, तो ये मान लीजिए कि फिर उसका जीना दुर्लभ है। ये मान के चलिए वो जीवन भर के लिए मरीज बन जाएगा।
ये तो है ही है।
और ये कम से कम यदि इतना हो जाए, मान लीजिए यहाँ से सब निकलते हैं, यहाँ से एस डी एम भी जाता है, निकलते हैं, यहाँ से प्रशासन, पुलिस प्रशासन भी निकलता है, मतलब जितने लोग हैं वो सब इसी मेन रोड से निकलते हैं सुबह शाम।
हाँ, विधायक जी का आवास भी यहीं पे है।
लेकिन बट बट इधर मतलब इस पर किसी का ध्यान नहीं जाता।
नहीं, विधायक जी का घर भी यहीं पे है ना, यहाँ से चंद मील दूर है, चंद मील दूर है।
हाँ, उधर घर है और भाई ऐसा है कि राजनीतिक आदमी या प्रशासनिक व्यक्ति कोई इस पर किसी का ध्यान नहीं जाता।
मतलब ये ये काम भी हुआ तो भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गया है, है?
अब हो गया, यही मान के चलिए, भ्रष्टाचार तो है, अब क्या करेंगे।
जिस ढंग से है?
अब यहाँ जो लोग रह रहे हैं आपसे बताएं, वो जानते हैं यहाँ पे।
ये दुर्घटना भी होती होंगी इससे।
अरे रोज रोज आए दिन कम से कम दो चार टू व्हीलर एक्सीडेंट होते हैं, गिरते हैं, यही पोजीशन है।
जी जी। क्या है मऊगंज की बिजली की समस्या को लेकर जनता के बीच में वे आप लोग क्या महसूस कर रहे हैं?
मऊगंज की बिजली बिल की तो भारी भरकम समस्या है।
क्या है कि जब देखो टिप टिप आती है और चली जाती है, कभी नुकसान भी हो रहा है लोगों को, वो वोल्टेज हाई हो जाता है।
नुकसान कैसे? हाँ,
हाँ, उसी में मेरे कई लोगों के पंखा जल गया है, फ्रिज खराब हो चुका है, कूलर भी खराब हो चुका है। हाँ, उपभोक्ता परेशान है। रात में लाइट आती नहीं है, दिन में आती है और जाती है, तो ये सभी लोग परेशान हैं इस तरह से, व्यापारी लोग भी।
वोल्टेज की ज़्यादा वोल्टेज की ज़्यादा समस्या है। मतलब और कितने घंटे लाइट मिल रही है?
हाँ, बोलते
लाइट
मान लीजिए आठ से दस घंटा मिल रही है लाइट।
आठ से दस घंटे मिलती है, तो वो जो आठ दस घंटे मिल रही है तो वोल्टेज क्या स्थिति है?
हाँ, उसी वोल्टेज, अब वोल्टेज कभी लो कभी हाई, इसी तरह रहता है।
हाँ,
लगभग वोल्टेज कम ही रहता है।
तो पानी वानी की समस्या भी उसकी वजह से होती है,
इसी की वजह, वोल्टेज की वजह से पानी पानी भी समस्या है, मोटर चल नहीं पा रहा है।
नहीं चल रही, तो मतलब पानी की भी दिक्कत बनी हुई है, है ना।
हाँ, बनी हुई भारी भरकम बनी हुई है।
और किसका नुकसान किन किन लोगों का हुआ जिनकी जानकारी में जिस आपका हो,
अब लग
यहाँ पे कितने लोगों को नुकसान हुआ?
हो गया। पहले तो हमारे मान लीजिए राकेश गौतम को नुकसान हुआ।
अच्छा अच्छा जी,
हाँ, दूसरा ब्रजेश के हुआ।
हाँ।
हाँ, अब ये सब
तो क्या है इनका, विधायक जी सत्ता पक्ष के हैं, तो इनका वर्तमान में तो राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त है, तो इनका भी कुछ समझ में आ रहा है क्या कर रहे हैं ये?
विधायक कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, इनका कमीशन भर समझ में आ रहा है।
अच्छा, ये धरना इनका जो चलता है मतलब विभागों में,
बस वही कमीशन के चलते धरना चल रहा है। कमीशन जहाँ फिक्स हो गया वहाँ का वहाँ का वहाँ फिर उसके बाद में कुछ
मतलब ये इनका जितना धरना हुआ तो सिर्फ मतलब अपना वो वसूली वसूली का मिशन।
हाँ, कमीशन की वजह से बस बस हाँ, बस कमीशन।
हाँ, इसलिए कि इनके काफ़ी संख्या में जो जो समर्थक हैं जितने भी हैं, भगवा गमछा लगाए है, तो ये भी मतलब कहीं कोई इनका कोई नहीं है जन जनता के हित से।
हाँ, कुछ नहीं, कुछ नहीं हो जनता के हित के लिए बहुत बता दीजिए, कोई एक भी काम हुआ हो तो बताइए।
अच्छा,
बस जहाँ हुआ है बस कमीशन के लिए धरना प्रदर्शन हुआ, इस, इसके अलावा कुछ भी नहीं हुआ।
तो जनता में आक्रोश है विधायक को लेकर।
बहुत बड़ा आक्रोश है, आने वाले समय में इसकी इनको खुद पता चल जाएगा।
हाँ। कल माननीय विधायक जी और माननीय सांसद जी द्वारा मऊगंज नगर में कई विकास की सौगातें दी गई, उसको किस ढंग से देखा जाए और वो जनता उसको अपने हित में समझे।
के अरुण कुमार। देखिए, जहाँ तक विकास की सौगात है, ये वर्तमान जिले के जो सांसद हैं और वर्तमान विधायक जी हैं, इनका एक कुछ काम इनके पास है नहीं।
गोपाल शंकर द्विवेदी,
अब नगर पालिका का पैसा है और उस नगर पालिका के पैसे से हम लोगों ने जो प्रस्ताव किया था उनका एस्टीमेट बना था, उनका टी एस हुआ था, उन्हीं का टेंडर हो रहा है, हैं?
गोपाल गोपाल शंकर गोपाल शंकर गोपाल
इनके द्वारा कोई विकास कार्य न करके सब्जी मंडी बने हुए सात आठ वर्ष हो गए और उसका लोकार्पण इन्होंने किया, दो साल पहले लोकार्पण किया।
जी।
जब हम लोगों का कार्यकाल था तभी सब्जी मंडी बनकर के तैयार हो गई थी।
गुलाब शंकर द्विवेदी,
जी जी।
आज तक ढाई साल तक हो गया तो लोकार्पण के बाद भी सब्जी मंडी वहाँ,
गुलाब शंकर द्विवेदी, गुलाब शंकर,
नहीं तो अभी विधायक जी ने भी एक बार किया था उस।
वो तो उनका एक पेशा है लोकार्पण करने का, एक सीधा ले एक शौक बन चुकी है इनकी कि लोकार्पण करो, जो बना है उनको गिरा करके और एक बोर्ड लगवा करके लोकार्पण करने की।
जी।
इनका तो न विकास से कोई लेना देना है। आवास योजना के पात्र हितग्राही भटक रहे हैं, उनको आवास योजना का लाभ नहीं मिल रहा है, वहाँ पर दलाली चल रही है।
ओम प्रकाश द्विवेदी, ओम प्रकाश, ओम प्रकाश,
तो इनका तो ए, ए, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स आठ साल हो गया, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स को बनते हुए आठ वर्ष हो गए।
कॉम्प्लेक्स
आज आठ वर्ष में इतना बड़ा बस स्टैंड में शॉपिंग कॉम्प्लेक्स नहीं बन पाया। तो ये तो एक सिर्फ दिखावा करना चाहते हैं।
अभी के एन के का भी मतलब ये पेयजल इनके नल जल
के एन के के पानी की जो योजना है, आज लोग एक एक बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं।
बृजेंद्र बृजेंद्र द्विवेदी,
ये योजना पूरी तरह से फ्लॉप है और मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं कि जब तक बाण सागर का पानी मऊगंज में नहीं आएगा तब तक उस योजना का कोई भी लाभ जनता को मिलने वाला नहीं।
बृजेंद्र प्रसाद द्विवेदी,
नहीं तो ये जैसे के एन के ने जगह जगह सड़कें खोदी, आज भी खोद रहा है।
देखिए, बता रहे हैं कि विधायक जी सिर्फ भ्रष्टाचार कराना चाहते हैं, भ्रष्टाचार में लिप्त रहना चाहते हैं और विधायक जी सिर्फ
तो
सतीश द्विवेदी, सतीश,
शिलालेख में अपना नाम लिखवा करके और जनता को ये बताना चाहते हैं कि मैंने ये करवाया। ये वार्ड क्रमांक आठ लोहंदा पुल पर हमने पुल बनाने का एक बार नहीं कई बार प्रस्ताव किया, टी एस करवाया, एस्टीमेट करवाया, वर्तमान में उसका टेंडर हो चुका है।
हाँ,
अब ये दस बारह ठो काम ऐसे हैं जो कि परिषद द्वारा प्रस्तावित हैं, पहले से प्रस्तावित हैं और उनका जो है तो जब अब आज काम हो रहा है तो जब टेंडर हो गया तो अब ये सांसद और विधायक मिलकर के अशिला पट्टिका में अपना नाम लिखवाना चाहते हैं।
पहले से तो इसको चुनावी ढंग से ना देखा जाए कि मतलब बरसात का समय आ गया तब इनको मतलब।
ये एक तरह से पूरी तरह से ये मान के चलिए काम से इनका तो न काम होगा नहीं, पहला तो काम नहीं होगा,
प्रदीप द्विवेदी के प्रदीप हो गए, प्रदीप हो गए,
जी जी
वर्तमान में बरसात का समय है, काम होना नहीं है, सिर्फ इनका
जी जी।
प्रदीप,
दिखावा है, चुनावी हथगंडा है। चुनाव ये किसी भी तरह से जीतने के लिए कोई कोई भी जो है तो हथगंडा अपना सकते हैं। ये माननीय प्रदीप पटेल जी और जनार्दन मिश्र सांसद रीवा, इन दोनों सभी का काम है कि वर्तमान में जा जा करके घूम घूम करके जहाँ भी कोई बिल्डिंग बनी है तो उसको पुतवा करके लोकार्पण, चाहे एक बार लोकार्पित हो भी गई हो दूसरी बार लोकार्पण करो।
त्रिवेणी प्रसाद पांडे, त्रिवेणी प्रसाद पांडे।
तो वहीं मऊगंज विधायक और सांसद के द्वारा मध्य प्रदेश शहरी सेवा उन्मुखीकरण योजना के अंतर्गत पेयजल योजना का लोकार्पण किया गया, लेकिन आज भी ज्यादातर वार्ड इसके पानी से वंचित है।
बिना पानी दिए ही रीडिंग ली गई और इसके मीटर भी खपत बता रहे हैं। इस योजना में के एन के कंपनी पाइपलाइन विस्तार के नाम पर करोड़ों रुपयों की लागत से बनी नगर के सभी वार्डों की सड़कों को खोदकर क्षतिग्रस्त कर चुकी है, लेकिन मऊगंज के जनप्रतिनिधियों की चुप्पी कंपनी के साथ साठगांठ को दर्शा रही है। तो वहीं लाखों रुपए खर्च कर सिविल अस्पताल के भवन का जल्दबाजी में किया गया लोकार्पण में भी भ्रष्टाचार की बूसी आ रही है, जिसकी अस्पताल के भवन में दरार पड़ गई है। कांग्रेस नेताओं और यहां की आम जनता का ये आरोप है कि भाजपा विधायक आज भी सड़क, बिजली, पानी, स्वास्थ्य जैसी समस्याओं के साथ ही भ्रष्ट व्यवस्था के बीच लोग पिस रहे हैं। बिजली विभाग की घटिया बिजली, महंगे दाम की मार से जनता उबर नहीं पा रही है। बिजली विभाग के द्वारा यहां कई वर्षों से कागजों में मेंटेनेंस भी किया जा रहा है।
आपका नाम क्या है?
पिंटू खान,
पता?
पता मऊगंज,
मऊगंज वार्ड। क्या वार्ड है?
वार्ड क्रमांक पाँच।
पाँच है। क्या है यहाँ पर के एन के की जो नल जल योजना है कितनी सफल है, कहाँ तक चालू है?
हम लोग की तरफ हम लोग की तरफ तो पानी आता ही नहीं सर।
हाँ, पाइपलाइन बिछी है।
और पाइपलाइन बिछी है, चार वार्ड तरफ पानी खूब चलता है।
हाँ, चार तरफ है, चार चार में है।
चार में बहुत सारा पानी, हम तो हम लोगों की तरफ एक बूंद भी नहीं आता।
हाँ।
और पानी की बहुत समस्याएं हैं।
हम्म।
हम लोग दूर से डब्बा लेके पानी लेके आते हैं
हाँ।
और प्रशासन कोई मतलब ही नहीं रखता।
और कोई अधिकारी कर्मचारी यहाँ देख रेख में आ रहे हैं क्या कंपनी के?
कोई नहीं आ रहा, कोई नहीं आ रहा, फिर के देखता भी नहीं है।
कोई नहीं आ रहा। क्या है
आ रहा भैया।
नमस्कार
ये जो के एन के का काम चल रहा है तो लोगों को पानी भी मिल रहा है कि ये काम भी दिख रहा है?
जी। के एन के का माननीय विधायक जी ने जरूर उद्घाटन कर दिया है, मगर अभी सिर्फ पानी सड़कों में दिखाई दे रहा है।
हाँ।
जो निजी अपने जनता को मिलना चाहिए, जैसा पानी प्राप्त होना चाहिए, वैसा किसी को नहीं मिल रहा है।
हाँ। हाँ।
सिर्फ सड़कों में देख सकते हैं आप, पूरे सड़कों में पानी निकल रहा है और उससे सड़क की हालत भी खराब हो रही है।
हाँ।
इशारा करके दिखा देना ये देखो।
और
और क्या है ये ये यहाँ पे तो काम चालू है, ये किस लिए क्या
ये काम सर कई बार चालू होके बंद हो चुका है। सिर्फ रोड के ख़राब होने के अलावा इसमें कोई भी हमें व्यवस्था और नहीं मिली है।
पानी नहीं मिला लोगों
नहीं सर, पाँच दिन से ये खोदे हैं, यहाँ पे सिर्फ पानी झिन्ना के टाइप का निकल रहा है
को? हाँ।
लाई जे सी बी लाई।
नीचे से होके, और बाकी
हाँ।
विधायक साहब को दिखा दो पीछे।
सर इसमें जनता को पानी का कोई लाभ नहीं मिल रहा है।
का मतलब पाँच दिन से खोद देता है।
कई लोग डब्बा लेके अपने घरों से कई किलोमीटर दूर पे पानी
हाँ।
एक डिब्बा ले लेना।
भरते हैं।
हाँ।
हाँ, डिब्बा ले
हर वार्ड के नल व्यवस्था खराब है, मगर किसी को इतनी बड़ी भूचाल गर्मी में पानी सही से प्राप्त हो नहीं पा रहा।
ये लोकार्पण किस लिए विधायक जी ने किया?
जी सर,
लोकार्पण विधायक जी ने किस लिए किया?
लोकार्पण ये नल व्यवस्था पहले बेकार हो गई थी, इसको फिर से सही करने के लिए किया गया था, मगर इसका कोई सक्सेस नहीं है।
हाँ। पानी कहीं बाढ़ में नहीं दिख रहा है, लोगों नहीं मिला।
अंदर कहीं नहीं है, बल्कि एक दो मोटर भी खराब है अपने पांच वार्ड की।
यही पानी यही डिब्बा लेके जाते हैं
और उसको कई दिनों से सुधारा भी नहीं गया है।
हाँ, मतलब यहाँ पानी के एन के का नहीं आ रहा है।
काम चलाऊ सुधार कार्य कराया जाता है और यही हाल ट्रांसफार्मरों का है, जो सालों से नहीं बदले जाने के कारण अब उनकी तकनीकी खराबी का खामियाजा उपभोक्ताओं को झेलना पड़ रहा है, जिसका बुरा असर भी पेयजल आपूर्ति व्यवस्था पर पड़ रहा है। भाजपा विधायक के द्वारा निर्मित ऐसी बदहाल व्यवस्था के बीच नगरीय निकाय चुनाव में भाजपा प्रत्याशियों के पास मोदी और शिवराज सरकार की आवास फ्री राशन की उपलब्धियों को गिनाने के सिवाय कुछ भी नहीं बचा है, लेकिन यहाँ पर ज्यादातर पात्र हितग्राही ही वंचित है।
विराट चौबीस के लिए मऊगंज से राजेश दुबे की रिपोर्ट।
के एन के का पानी ये जो शुरू हुआ है, ये मिल रहा है आप लोगों को पानी क्या के एन के का है? अरे टैंकर क्या, ये जो नई पेयजल योजना शुरू नहीं मिल रहा। हाँ, मतलब आज तक बाढ़ में नहीं पहुंचा उसका पानी। अच्छा, हाँ, अब ये सड़क में बह तो रहा है।
हाँ, उस पर चल रहा है।
हैं? कैसे सड़क में बहता रहता है?
अरे
सड़क में बहता रहता है। हैं? हाँ।
राजवाटिका विवाह घर सर्व सुविधा युक्त प्राकृतिक सुंदरता से ओतप्रोत। राजवाटिका विवाह घर में इंगेजमेंट, तिलक, शादी, रिसेप्शन, वेडिंग शूट, जन्मदिन पार्टी, जन्माशा सहित अन्य कार्यक्रमों के लिए विवाह घर उपलब्ध। अपने मांगलिक कार्यक्रमों को यादगार बनाएं शहर के मध्य वातानुकूलित राजवाटिका मैरिज गार्डन के साथ। हमारा पता है Rajvatika marriage garden, national highway, Jula Mod, Bhundaha, Rewa. अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें nine eight two seven zero zero four two five one.